Good morning seventh class students. आज हम आपकी केमिस्ट्री का chapter number six metals and non metals के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले मेटल्स क्या होती हैं? मेटल्स वो होती हैं जो कि इलेक्ट्रॉन्स को लूज़ करती हैं एंड नॉन मेटल्स वो होती हैं जो कि इलेक्ट्रॉन्स को गेन करती हैं। In our day to day life we comes across many elements. जो हम अपनी लाइफ में हैं, जो दिन में दिन दिन भर दिन हम बहुत सारे एलिमेंट्स को पढ़ते हैं हमारी लाइफ में। जैसे कार्बन है, वो कोयल है, कोयले में कार्बन डाली हुई होती है। ऑक्सीजन गैस के बारे में हम जानते हैं। Sulphur, gold, silver, aluminium, iron sector, ये सब क्या है, एलिमेंट्स हैं। और इनको हम एक मेटल्स, इनमें से कुछ क्या होती है मेटल्स होती हैं, कुछ क्या होती है नॉन मेटल्स होती हैं। तो हम इसको आगे जाके पढ़ते हैं। Properties of metals and non metals. इसकी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ते हैं। फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ का मतलब क्या होता है कि हम, हम जिसमें पढ़ते हैं कि इसका रंग क्या है, नेचर कैसा है, दिखने में कैसा है, ऐसा कुछ इसमें पढ़ते हैं। फर्स्ट आता है शाइनी अपीयरेंस। जो मेटल्स है वो जनरली लस्टर नेचर होता है। लस्टर का मतलब क्या होता है कि जो मेटल्स है उनकी चमक होती है, whereas non metals are non lustres, जा बोल सकते हो कि डल नेचर होता है, कि इसकी कोई भी चमक नहीं होती नॉन मेटल्स की। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं। However non metals like iodine, diamond, graphite are exceptions. Exceptions का मतलब क्या होता है कि जो आयोडीन, डायमंड, ग्रेफाइट है वो क्या होती हैं, होती तो नॉन मेटल्स हैं, लेकिन इनकी क्या होती है, चमक होती है। तो ये आपको क्वेश्चन आ सकते हैं कि वो कौन सी नॉन मेटल्स हैं कि जिनकी चमक होती है, क्योंकि हमने नॉन मेटल्स के बारे में क्या पढ़ा कि इनकी कोई भी चमक नहीं होती, लेकिन ये तीन चीज़ें हैं इनकी चमक होती है। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि पेंसिल का सिक्का है वो क्या होता है, एक ग्रेफाइट होता है, होती क्या है वो एक नॉन मेटल है, ठीक है। तो लेकिन जो उसका सिक्का उसकी चमक होती है, तो फिर ये अलग केस हुआ ना, जिसको हम एक्सेप्टेशन बोलते हैं। फिर आता है डक्टाइल नेचर। डक्टिलिटी और डक्टिलिटी का मतलब क्या होता है, जब मेटल्स की वायर्स मतलब तारें बनाई जा सकती हो, उसको हम क्या बोलते हैं कि जो मेटल्स है उसका कौन सा नेचर है, डक्टिलिटी नेचर है। लेकिन नॉन मेटल्स है उनका डक्टिलिटी नेचर नहीं होता, क्योंकि नॉन मेटल्स की तारें नहीं बनाई जा सकती। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं नॉन मेटल पेंसिल ले रही हूँ, क्या आप पेंसिल की तारें बना सकते हो? नहीं ना। तो फिर जो नॉन मेटल्स है उनका कौन सा नेचर हुआ, नॉन डक्टाइल नेचर हुआ। और मेटल्स का कौन सा हुआ, डक्टाइल। जैसे मेटल्स में फॉर एग्जांपल कॉपर है, कॉपर की वायर्स बनाई जा सकती है ना। आप पंखे में भी देखते हो कौन सी वायर्स यूज़ होती है, कॉपर की यूज़ होती है ना, जिसकी वायर्स बना सकते हो उसको हम क्या बोलते हैं, डक्टाइल नेचर। और डक्टाइल नेचर किसका होता है, मेटल्स का होता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं मेलेबिलिटी। मेलेबिलिटी क्या होता है, जब किसी मेटल्स की शीट्स बनाई जा सकी हो। शीट्स कैसे बनाई जाती हैं, एक हैमर से बीट किया जाता है, हैमर एक हथौड़े से बीट कर कर बनाई जाती है।
नेक्स्ट पेज आता है सोनोरिटी। सोनोरिटी का मतलब क्या होता है? आवाज़। जो मेटल्स हैं आप देखते हो ना, जैसे कि मान लो आप अपनी किचन में जो बर्तन यूज़ करते हो उसको नीचे गिर कर देखना, अगर तो उसकी आवाज़ आई इसका मतलब वो मेटल का नेचर है। सोनोरिटी का मतलब क्या होता है? जिसका आवाज़ वाला नेचर हो, ठीक है। जैसे कि एक स्कूल में रिंगिंग बेल होती है, उसकी आवाज़ होती है ना, इसका मतलब उसमें क्या यूज़ हो रहा है कि मेटल यूज़ हो रहा है। लेकिन जो नॉन मेटल है उनकी कोई आवाज़ नहीं होती, तो फिर वो उनका कौन सा नेचर हुआ? नॉन सोनोरस नेचर होता है। नेक्स्ट आता है हाई इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। जो मेटल्स है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या होता है कि जो मेटल है उनमें से करंट पास हो सकता है। जैसे कि हमारा पंखा है, पंखे में कॉपर्स की वायर यूज़ हो रही है, उसमें करंट पास हो रहा है, इसका मतलब मेटल्स में करंट पास हो सकता है ना। लेकिन नॉन मेटल जैसे कि लक्कड़ ले ली, लक्कड़ नॉन मेटल है ना, वुड, उसमें करंट पास हो सकता है ना, नहीं ना। तो फिर वो कौन सा हुआ? जो नॉन मेटल्स है वो बैड कंडक्टर हुआ और गुड कंडक्टर कौन सी हुई? मेटल। नेक्स्ट टॉपिक आता है metal thermal conductivity. Metal thermal conductivity का मतलब होता है, थर्मल का मतलब होता है हीट, हीट मतलब गर्मी। जो मेटल्स है उनका थर्मल नेचर होता है, मतलब कि हीट पास हो सकती है, लेकिन नॉन मेटल से हीट नहीं पास हो सकती। फिर आता है नेक्स्ट टॉपिक आता है ब्राइटलनेस। जो सब इस substance is said to brittle. Brittle का मतलब क्या होता है? जिसको हम, अ, ब्रेक कर सकते हैं, पीस, पीसीस में इजीली कर सकते हैं, ठीक है। मेटल्स हैं उनको पीसीस में किया जा सकता है ना, ठीक है। एक copper wire and aluminium wire, did you break the hammering? आप इसको, अ, मेटल्स को हैमरिंग मतलब हथौड़ा मारकर तोड़ सकते हो। What about the pieces of coil and pencil lead? क्या होता है जब आप कोयले और पेंसिल, अ, पे हैमर लगाते हो तो क्या होता है? Did it is break on hammering? तो आपने ये क्वेश्चन बताना है। We can say that metals are not brittle. जो मेटल्स हैं उनको तोड़ा नहीं जा सकता, whereas non metals are generally brittle, कि जो नॉन मेटल्स हैं उसको तोड़ा जा सकता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपके सामने गोल्ड रख देती हूँ, गोल्ड इज ए मेटल। अगर आप उसको एक हैमर से बीस, बीट करोगे क्या उसके पीस हो सकते हैं? नहीं ना, वो टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है लेकिन उसके पीस नहीं हो सकते। नॉन मेटल जैसे कि आपने एक पेंसिल ले ली, पेंसिल को आपने, अ, उसको हथौड़े से मारा, बीट किया, वो अलग-अलग हो जाती है ना। इसका मतलब नॉन मेटल्स को ब्रिटल मतलब पीसेस में किया जा सकता है लेकिन मेटल्स को नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट आता है हार्डनेस। जो मेटल्स है वो जनरली हार्ड होती हैं, बहुत हार्ड होती हैं, क्योंकि जो मेटल्स है उनका सॉलिड नेचर होता है। और सॉलिड नेचर में क्या आता है, पार्टिकल्स एक बहुत क्लोज होते हैं ना, जितने ज़्यादा क्लोज होते हैं उतनी ज़्यादा हार्डनेस होती है। लेकिन नॉन मेटल्स हैं वो क्या होते हैं, जनरली सॉफ्ट होती हैं।
Next step next page number seventy six physical state बताते हैं। Metals are generally found in solid state. जो मेटल्स है वो ज़्यादातर क्या होती हैं? सॉलिड स्टेट में होती हैं। जो वेयर ऐसे जो नॉन मेटल्स हैं वो क्या होती हैं? सॉलिड और गैसेस कोई भी स्टेट में हो सकती हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Mercury is the only metal is liquid at room temperature, whereas bromine is the only non metal that is liquid at room temperature. वो कौन सी मेटल है जो कि लिक्विड होती है रूम टेम्परेचर पे, वो कौन सी है? मरकरी। और वो कौन सी नॉन मेटल है जो कि लिक्विड होती है रूम टेम्परेचर पे, नॉन मेटल सॉरी, वो ब्रोमीन। तो आपने ये याद रखनी है, जो मेटल लिक्विड हो, मेटल कौन सी है वो जो लिक्विड होती है रूम टेम्परेचर पे, mercury and non metal bromine.